हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel mission government job पे। आज ये Reasoning का डे थर्ड का थर्ड पार्ट है। मैंने आपको सीरीज़ कंप्लीट करा दी है। सीरीज़ के अंदर मैंने टोटल तीन टाइप की आपको सीरीज़ कराई थी, number series, repeated alphabetic series और alphabetic order series. Series series से आपको दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे। आज का जो ये टॉपिक है इसका नाम है mathematical operation. मैं आपको बिल्कुल Hssc लेवल का ही Reasoning करवा रही हूँ। आप पीछे से पीछे से कोई भी एग्ज़ाम उठा के देख लेना, आपको इस टाइप के सम पेपर के अंदर ज़रूर दिखाई देंगे। और हमारा जो टारगेट है कि दस में से दस हमने लेने हैं, वो टारगेट हम ज़रूर पूरा करेंगे। Reasoning चाहे दस नंबर की पूछी जाए, चाहे पंद्रह नंबर की पूछी जाए, चाहे बीस नंबर की पूछी जाए, हमारे कंप्लीट नंबर आएंगे Reasoning में। आप डेली हमारे चैनल को फॉलो करते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप में इसे शेयर करिए। हम लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों के पास दो से तीन वीडियो डेली अपलोड कर रहे हैं ताकि आप लोगों को इसका बेनिफिट हो सके। तो आज का जो ये टॉपिक है इसका नाम है mathematical operation. टॉपिक करने से पहले एक छोटा सा मोटिवेशन है आप लोगों के लिए, क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। हम खुद ही अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं, जितना हमें खुद को मोटिवेट करेंगे उतना कोई और हमें मोटिवेट नहीं कर सकता। लेकिन फिर भी आपके लिए ये दो लाइनें हैं, अगर आपको अच्छी लगे तो अपनी लाइफ में इसको अप्लाई करके ज़रूर देखना कि जिस व्यक्ति ने अपने आदत आदतें बदल ली वो कल बदल जाएगा। कि जो इंसान अपनी हैबिट्स बदल लेता है वो कल बदल जाएगा, लेकिन जिस इंसान ने अपनी आदत नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो अब तक उसके साथ होता आया है। तो इन दो लाइनों का मतलब आप लोगों को समझ में आया होगा कि अगर आप लोग मेहनत नहीं करोगे या सेम वही कर रहे हो जो आप इतने सालों से कर रहे हो या इतने दिनों से कर रहे हो, तो इसका कोई भी रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए तो आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी। अगर आप सुबह छः बजे उठते हो और आप डेली यही आदत फॉलो कर रहे हो तो आपको पाँच बजे उठना पड़ेगा। आपको आपकी आदत चेंज करनी पड़ेगी। उस एक घंटे में आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा अगर आपको जॉब चाहिए तो। आपको आपकी बहुत सारी हैबिट्स चेंज करनी पड़ेगी। इस चीज़ को अपनी लाइफ में अप्लाई करके देखिए, मेहनत करके देखिए, आपको उसका फल ज़रूर मिलेगा। तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। टॉपिक का नाम है mathematical operation. Mathematical operation में क्या होता है, बिल्कुल ही आसान टॉपिक है ये, कुछ नहीं है इस टॉपिक में, बिल्कुल सिंपल सा टॉपिक है। आपको बस इतना ध्यान रखना है कि इसमें हमें मैथ के कुछ रूल्स पता होना चाहिए। रूल्स का मतलब है कि सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, अगर कोई सम आता है तो हम क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट। आपने मैथ में ये पढ़ा है, अगर थोड़ा बहुत में मैथ पढ़ा है तो मैथ में भी ये टॉपिक आपके काम आएगा। हो सकता है एक नंबर आपका वहाँ से आ जाए और एक नंबर Reasoning में आ जाए यहाँ से। तो टॉपिक का नाम के हिसाब से mathematical operation है। तो मैथ में एक रूल होता है जिसका नाम होता है बोडमास। बोडमास रूल के अंदर क्या होता है, सबसे पहले हम क्या सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट।
उसके बाद क्या सॉल्व करते हैं, ऑफ। ऑफ का मतलब क्या होता है हमारे पास, का। उसके बाद सॉल्व करते हैं हम डिवाइड, फिर सॉल्व करते हैं मल्टीप्लाई, उसके बाद एडिशन, और उसके बाद सॉल्व करते हैं हम सब्ट्रैक्शन। तो ये हमें फॉलो करना होता है रूल हर किसी सम के अंदर। जैसे मैं एक सम लेती हूँ आपके पास, यहाँ पे आपको समझ आए तो मैंने ले लिया यहाँ पे पाँच सौ, पाँच सौ प्लस में पचास और भाग में मैंने ले लिया यहाँ पे दस। ये मैंने एक सिंपल सा सम लिया है। आप पहले इसको खुद सॉल्व करके मुझे आंसर ज़रूर सेंड करना कि इस सम का आपका आंसर क्या है, टॉपिक शुरू होने से पहले कि कितने बच्चों का ये सम पहले से सही था। तो इस सम में हम क्या अप्लाई करेंगे, देखिए मेरे पास तीन टर्म है यहाँ पे। सबसे एक निशान है मेरे पास प्लस और एक निशान है मेरे पास डिवाइड। बहुत आसान होता है मैथ भी अगर आप लोग इसे अप्लाई करते हो तो। प्लस और डिवाइड, इस रूल में देखिए बोर्ड मास में कि पहले डिवाइड आता है या पहले प्लस आता है, तो आप कहोगे पहले डिवाइड आता है। क्या इस सम में ब्रैकेट है आपके पास? कहीं भी ब्रैकेट नहीं है, कोई भी का का निशान नहीं है, लेकिन इसमें डिवाइड है। तो पहले हम क्या करेंगे, 500 डिवाइड सोलह प्लस का प्लस रखा, जब 50 को 10 से भाग करेंगे तो कितना आएगा, 5। तो 500 प्लस 5, इसका आंसर क्या आ गया मेरे पास, 505। पहले डिवाइड करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे। कई स्टूडेंट क्या करते हैं, पहले 500 में 50 जोड़ देंगे, 550, और उसके बाद उसको 10 से भाग कर देंगे, आंसर दे देंगे 55। तो ये आंसर आपका बिल्कुल गलत है। आपको बोर्ड मास रूल को फॉलो करना होता है अगर आप मैथ के कोई भी सम कर रहे हो तो। मैथ का ये टॉपिक आपके Reasoning में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये बात समझ में आई होगी कि पहले हर सम में हम क्या सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट, उसके बाद का, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर प्लस और फिर माइनस। मान लो कि अगर ब्रैकेट नहीं है या डिवाइड नहीं है तो जो निशान है हमारे पास उसमें से ही हम देखेंगे कि पहले कौन सा निशान आ रहा है। जैसे का और गुना में से पहले कौन सा सॉल्व होता है, गुना सॉल्व होता है और उसके बाद सॉल्व होता है आपका, पहले का सॉल्व होता है उसके बाद सॉल्व होता है आपका मल्टीप्लाई। का और गुना में क्या फ़र्क होता है, जैसे मैं आपको बोलती हूँ 200 का 10 प्रतिशत, 200 का 10 प्रतिशत, 200 का 10 प्रतिशत का मतलब क्या होता है, और मैंने सिंपल यहाँ पे एक और लिख दिया 200 गुना में 10 प्रतिशत, मतलब दोनों का ही गुना होता है। लेकिन यहाँ पे आप इसको चेंज करके आप क्या लिखोगे, 200 का 10 प्रतिशत गुना ही लगाओगे यहाँ पे, गुना में 10 बटा सौ। लेकिन का की जो इम्पोर्टेंस है वो गुना से पहले आती है कि अगर गुना और का दोनों में से पहले सॉल्व करना हो तो हम किसको सॉल्व करेंगे, का को, जिसको इंग्लिश में ऑफ बोलते हैं, और बाद में किसको सॉल्व करेंगे हम, गुना को सॉल्व करेंगे। होप सो आपको इतनी बात इसमें समझ आई होगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम क्वेश्चन। जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास वो देखिए आप कि जो प्लस है, प्लस का अर्थ क्या है यहाँ पे, भाग, भाग का अर्थ क्या है यहाँ पे, माइनस, माइनस का अर्थ क्या है, गुना, और गुना का अर्थ क्या है, प्लस। इस टॉपिक में आपके पास होगा क्या, आपके पास एक स्टेटमेंट दे रखी होगी और एक सम दे रखा होगा। आपको क्या करना है, सिर्फ कि उस स्टेटमेंट के हिसाब से उस सम को चेंज करना है और कुछ भी नहीं करना।
जैसे कि आपको सम दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, पूरे सम में कुछ नहीं करना। देखिए आपके पास स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे कि प्लस को क्या लिखा जाता है, यहाँ पे प्लस का अर्थ है डिवाइड, डिवाइड का क्या अर्थ है यहाँ पे माइनस, माइनस के बाद यहाँ पे माइनस का क्या अर्थ है गुना, और गुना का क्या अर्थ है प्लस। ये आपके पास क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपसे आंसर पूछा होगा, आप कैसे आंसर दोगे देखो इसका। अठारह का अठारह लिखा आपने यहाँ पे, अठारह का अठारह के बाद आपने क्या लिखना है इसके अंदर, प्लस का क्या अर्थ है डिवाइड, प्लस का यहाँ पे प्लस का निशान है तो प्लस को चेंज करना है आपने, किस में चेंज करना है पहले डिवाइड में, तो मैंने यहाँ पे डिवाइड लगाया और उसके बाद यहाँ पे नौ का नौ लिख दिया। इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, बिल्कुल स्लो स्लो करा रही हूँ मैं आपको। डिवाइड का मतलब क्या है, डिवाइड का मतलब है माइनस, तो माइनस का क्या लगाया मैंने यहाँ पे चार। पहले आपको निशान चेंज करने हैं और ये आपको दिया होगा। गुना का क्या मतलब है यहाँ पे प्लस, प्लस का लगा दिया मैंने छः, और माइनस का क्या मतलब है यहाँ पे, माइनस का मतलब है गुना, गुना लगा दिया मैंने यहाँ पे आठ। इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब ये निशान चेंज करने के बाद आपको इस स्टेटमेंट से कोई मतलब नहीं है, आपको इसको सॉल्व करना है। जब इसे आप सॉल्व करोगे तो मुझे बताइए कि आपके पास कितने निशान है। आपके पास आ रहा भाग का निशान, माइनस का, प्लस का और गुना का। भाग, माइनस, प्लस और गुना, इनमें से पहले क्या सॉल्व होता है बोर्ड मास रूल के हिसाब से कि पहले हमारे पास भाग सॉल्व होगा, उसके बाद हम गुना सॉल्व करेंगे, फिर प्लस करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यही तो रूल था हमारा बोर्ड मास का। तो पहले जब हम भाग करेंगे तो ये जब अठारह को नौ से भाग करोगे आंसर क्या आएगा, नौ दूनी अठारह, दो आ गया। बाकी सारा का सारा वैसे का वैसा लिख लिख लूँ, क्योंकि सबसे पहले भाग सॉल्व होती है तो मैंने सारा का सारा वैसे का वैसा लिख दिया। अब आप लोग मुझे बताइए कि माइनस प्लस और गुना में से पहले क्या सॉल्व होता है, गुना सॉल्व होता है। तो आठ को जब छः से गुना करोगे कितना आ जाएगा, अड़तालीस। तो ये हो जाएगा दो माइनस का चार प्लस का अड़तालीस। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब मुझे बताइए कि माइनस और प्लस में से पहले क्या सॉल्व होता है, प्लस सॉल्व होता है। तो मुझे बताओ प्लस वाली कितनी रकमें है यहाँ पे, एक तो जिसके साथ कोई भी निशान नहीं है, जैसे दो है, दो भी प्लस का है और अड़तालीस भी प्लस का है। अड़तालीस में और दो कितने हो गए आपके पास, पचास। पचास में से चार माइनस कर देंगे, आपका इस सम का आंसर क्या आ जाएगा, छियालीस। अगर आपको ये सम समझ में नहीं आया है तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपको ये चीज़ दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बहुत आसान है ये क्वेश्चन भी। देखिए, यदि प्लस का अर्थ क्या है घटाना, गुना का अर्थ क्या है भाग। अब आपको ये लाइन में दे दिया, जैसे कई बार इस टाइप में मिल जाता है, कई बार इस टाइप में मिल जाता है। भाग का क्या अर्थ है यहाँ पे जोड़, और माइनस का क्या अर्थ है यहाँ पे गुना। सिंपल सा सम है, पहले आप स्टेटमेंट चेंज करिए। 126 आपने वैसे का वैसा लिखा, गुना का क्या अर्थ है ऊपर स्टेटमेंट में चेक करिए, गुना का क्या अर्थ है भाग, तो मैंने यहाँ पे भाग लिख दिया, भाग में क्या लिख दिया चौदह। प्लस का क्या अर्थ है, प्लस देखिए प्लस का है, प्लस का अर्थ क्या है घटाना, तो माइनस का क्या लिख दिया मैंने यहाँ पे सेवन। माइनस का क्या अर्थ है गुना, तो गुना में लिखा मैंने यहाँ पे तीन, और डिवाइड का क्या अर्थ है, डिवाइड कहाँ पे है, डिवाइड का अर्थ है जोड़, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया दो।
आपने निशान चेंज कर दिए। निशान चेंज करने के बाद कुछ नहीं करना, क्या करना है देखिए पहले कि भाग माइनस गुना और प्लस में से क्या सोल्व होगा, पहले भाग। अब देखिए आपको मैथ्स के लिए, Reasoning के लिए मैंने आपको बताया था कि आपको स्क्वायर याद होने चाहिए, ए बी सी डी याद होनी चाहिए, तो ही आप किसी भी फील्ड में अच्छा कर पाओगे। तो अगर आपको ये याद है कि 126 14 के पहाड़े पे आता है तो 14 नहीं में 126 आप सीधा ही लिख पाओगे। नौ माइनस सात गुना में तीन प्लस का दो। अब बताइए मुझे माइनस गुना और प्लस में से पहले क्या सोल्व होगा, पहले गुना सोल्व होगा तो ये हो जाएगा सात ये इक्कीस, तो इसको मैं यहाँ लिख रही हूँ नौ माइनस का इक्कीस प्लस का दो। अब बताइए प्लस और माइनस में से पहले प्लस होता है तो नौ प्लस का दो प्लस का कितना हो गया ग्यारह, तो ग्यारह माइनस का इक्कीस, तो ग्यारह में से जब इक्कीस घटाएंगे तो आंसर बचेगा मेरे पास माइनस का दस। अब ये क्वेश्चन डिपेंड करता है कि कई बच्चे इसमें दस प्लस का लगाए आएंगे और कई इसमें दस माइनस का लगाए आएंगे। बहुत आसान सम था, होप सो आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट करके वो टॉपिक पूछ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इसी टाइप से एक और टाइप पूछी जाती है। जैसे यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि एस का मतलब क्या है गुना, वी का मतलब घटाना, एम का मतलब जोड़ और एल का मतलब क्या है भाग। उसी टाइप का सम है ये भी। जैसे यहाँ लिखिए छियानवे, छियानवे का छियानवे, एल का मतलब क्या है यहाँ पे, एल का मतलब है भाग, तो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया भाग, भाग में क्या है आठ। एक नंबर फ्री क्या है अगर आप ये समझ जाते हो। एस का मतलब क्या है गुना, गुना में क्या लिख दिया मैंने फोर, we का मतलब क्या है घटाना, तो माइनस का लिख दिया मैंने यहाँ पे सिक्सटीन, एम का मतलब क्या है जोड़, तो प्लस का लिखा मैंने यहाँ पे नौ। तो अब आप लोग देखिए कि मैंने निशान चेंज कर दिए। अब इसमें से पहले क्या सोल्व होगा, डिवाइड सोल्व होगा, तो जब छियानवे को आठ से भाग करोगे तो कितना आ जाएगा बारह, बारह आठ छियानवे, फिर बारह को जब चार से गुना करोगे तो कितना आ जाएगा अड़तालीस, बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस माइनस का सोलह प्लस का नौ। एक ही स्टेप में कर दिया मैंने ये, आप लोग इसको सॉल्व करके देख लेना, ना समझ आए तो पूछ लेना। जब इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास फोर्टी वन। होप सो आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अड़तालीस और नौ को जोड़ना और उसके बाद उसमें से सोलह घटा देना, आपके पास फोर्टी वन आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, सेम इसी टाइप का क्वेश्चन है। आप मुझे सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट जरूर करना कि आप लोगों का इस सम का आंसर क्या आया है। इसकी एक लास्ट टाइप बची है, वो भी हम इसके साथ ही कंप्लीट कर लेते हैं। तो नेक्स्ट जो सम है हमारे पास, उस सम में क्या है हमारे पास कि माइनस का मतलब क्या है यहाँ पे भाग वही है सेम, प्लस का मतलब क्या है गुना, भाग का मतलब क्या है घटाना और गुना का मतलब क्या है जोड़। अब देखिए कई बार इस टाइप का सम वैसे तो बहुत कम चांस है कि मिलेगा आपको, पीछे जो मैंने चार सम कराए हैं उनमें से एक सम आपको पेपर में ज़रूर मिलेगा, लेकिन इस टाइप का सम होता तो बहुत आसान है लेकिन थोड़ा सा लंबा हो जाता है।
इसको हम कैसे सोल्व करेंगे? देखिए आपके पास ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो इसका सिंपल सा मेथड क्या है कि आपको सारे ऑप्शन सॉल्व करके देखने पड़ेंगे कि पहले फर्स्ट उठाइए, अगर आपका आंसर पंद्रह आता है तो आगे वाले चेक करने की जरूरत नहीं है कि आपको ये बताना है कि इसको सॉल्व करके पंद्रह बनना चाहिए, इसको सॉल्व करके बत्तीस बनना चाहिए। अगर बनता है तो वो आपका आंसर हो जाएगा, नहीं बनता तो हम आगे सॉल्व करेंगे। जैसे फर्स्ट हम सॉल्व करते हैं, मैंने चार लिखा, गुना का मतलब क्या है यहाँ पे, गुना का मतलब प्लस, प्लस का पाँच, प्लस का मतलब क्या है गुना, गुना का नौ, माइनस का मतलब भाग, भाग में तीन और भाग का मतलब घटाना, माइनस का लिख दिया चार। इसमें से पहले क्या सॉल्व होगा बताइए? पहले डिवाइड सॉल्व होगा, जब नौ को तीन से करोगे तीन, तीन तीन नौ, और फिर पाँच को तीन से गुना करोगे पंद्रह, तो ये हो जाएगा चार प्लस में पंद्रह माइनस का चार, तो पंद्रह और चार कितने हो गए उन्नीस, उन्नीस में से जब चार घटाओगे आंसर क्या आ जाएगा आपके पास दोबारा से पंद्रह। तो जो मैंने आंसर निकाला है वो इसके बराबर आ रहा है, तो मेरा पहला ऑप्शन क्या हो गया सही। अगर नहीं आता तो हमें आगे चेक करना पड़ता है। जैसे आगे चेक करके बताती हूँ मैं आपको एक में, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है चार, माइनस का मतलब क्या है यहाँ पे भाग, भाग में लिख दिया मैंने पाँच, गुना का मतलब क्या है जोड़, प्लस का लिख दिया मैंने नौ, प्लस का मतलब क्या है यहाँ पे गुना, गुना का लिखा मैंने तीन, और डिवाइड का मतलब क्या है यहाँ पे मेरे पास, डिवाइड का मतलब है घटाना, तो माइनस का लिख दिया मैंने यहाँ पे चार। जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास थर्टी टू आंसर नहीं आएगा। पहले तो यहाँ पे ये डिवाइड ही नहीं हो रहा, तो आपको पूरा सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, तो आपके पास इसका आंसर थर्टी टू नहीं आएगा। तो इस ऑप्शन का मेरा सही आंसर क्या हो गया फिफ्टीन। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट करके बताना। हमारी Haryana g.k की, साइंस की और जितनी भी वीडियो हम अपलोड करते हैं, आज मैं करंट अफेयर की वीडियो अपलोड करने वाली हूँ इंडिया जीके से, तो जो बच्चे भी ये वीडियो देख रहे हैं वो मेरी करंट अफेयर की वीडियो जरूर देखना। उसमें टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you very much.